अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, सो कैसे हो आप सब। इस वीडियो में आपको एक auto sharing plugin दूंगा। इस प्लगइन के थ्रू आप अनलिमिटेड ट्रैफिक ले सकते हो, क्योंकि ये प्लगइन आर्टिकल्स को automatically in top social media apps पर शेयर करता है। आप डेली अनलिमिटेड शेयरिंग कर सकते हो। इस प्लगइन को मोस्टली auto blogging के लिए यूज़ किया जाता है, बट अगर आपके पास एक नॉर्मल ब्लॉग है जिस पर आप खुद कंटेंट लिखते हो तो इस प्लगइन के थ्रू आप गूगल में रैंकिंग कर सकते हो और Social Traffic के साथ साथ आप ऑर्गेनिक ट्रैफिक भी ले सकते हो। मैंने आपको पहले भी कहा था, आपके पास जितने ज़्यादा ये सोशल अकाउंट्स होंगे उतनी ही ज़्यादा आप ट्रैफिक ले सकते हो। फॉर एग्जांपल, अगर आपके पास ट्विटर के चार अकाउंट्स है और एक ट्विटर अकाउंट से आपको पर डे पचास विजिटर्स आते हैं आपके ब्लॉग पर, तो चार ट्विटर अकाउंट से आपको दो सौ विजिटर्स आएंगे। और इस तरह से आपके पास फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, पिंटरेस्ट है, तो आप इनको भी ऐड करके और ज़्यादा ट्रैफिक ले सकते हो। एंड इसके लिए आपको वन टाइम सेटअप करना है एंड then automatically आपके आर्टिकल्स शेयर होंगे। नाउ ये वन टाइम सेटअप आपको कैसे करना है ये बताने से पहले अगर आप इस वीडियो पर न्यू हो तो भाई ये वीडियो आपको ठीक से समझ नहीं आएगी, क्योंकि ये पूरा सेटअप auto blogging के लिए है। सो अगर आप भी auto blogging सीखना चाहते हो तो इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको एक प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा। उस प्लेलिस्ट में आपको ये तीन वीडियोस मिल जाएंगे। ये तीन वीडियोस देखने के बाद आप auto blogging स्टार्ट कर सकते हो। इस मेथड को लोग सेल करते हैं, बट मैंने आपको बिल्कुल फ्री में बताया है। जो भी है इसके लिए जितने भी प्लगइन्स आपको चाहिए होते हैं वो सब कुछ मैं आपको बिल्कुल फ्री में दे रहा हूं। नाउ आपको ये सेटअप करने के लिए अपने ब्लॉग का डैशबोर्ड में आना है और यहां पर आने के बाद अब मैं आपको एक प्लगइन दूंगा। उस प्लगइन को आपने यहां पर इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद उसके अंदर आपको थोड़ा सा सेटिंग करना है। सेटिंग ये होगा कि आपको, जैसे मैंने पहले कहा कि आपके पास सोशल अकाउंट्स होनी चाहिए, तो जितने भी आपके पास सोशल अकाउंट्स है, यानी कि अगर आपके पास फेसबुक के चार अकाउंट्स है तो आप चारों अकाउंट्स इसके साथ कनेक्ट कर दो। तो क्या होगा कि आपकी इस ब्लॉग पर जितने भी आर्टिकल्स आएंगे डेली, अगर आप auto blogging कर रहे हो तो auto blogging में आपको पता है कि डेली आपके हज़ार आर्टिकल्स भी आ सकते हैं, वो आपके ऊपर है, आप जितने भी पोस्ट करना चाहते हो आप कर सकते हो। तो अगर आप डेली वन थाउजेंड आर्टिकल्स पोस्ट करते हो तो भाई वो वन थाउजेंड आर्टिकल्स आपके चार फेसबुक पेजेस पर शेयर होंगे और इस तरह से आप सोच सकते हो कि आपको कितनी ट्रैफिक आ सकती हैं। अच्छा जी, एक और बात मैं आपको बता दूं, मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे इस वीडियो पर कि भाई जो आपने free hosting दी है उस पर ये प्लगइन काम नहीं करता। ठीक है, अब भी जो मैं आपको प्लगइन दूंगा ये दोनों सेम है, लेकिन इसमें अनलिमिटेड शेयर, शेयर्स होते हैं। ठीक है, इसमें कोई लिमिट नहीं है। तो अगर ये प्लगइन भी free hosting में ऑटो शेयरिंग नहीं करता है तो आपने मुझे सिंपल कमेंट करना है, मैं एक और free hosting के बारे में बता दूंगा, लेकिन पहले उसको खुद टेस्ट कर लूंगा एंड then उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। नाउ आपको प्लगइन के सेक्शन पर आना है और यहाँ पर आने के बाद अब हम उस प्लगइन को यहाँ पर इंस्टॉल करके एक्टिवेट करेंगे। ये प्लगइन आपको कहाँ से मिलेगा, कहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, ये भी मैं अभी आपको बता दूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हो पहले हमने इस प्लगइन को यूज़ किया था जेट पैक को, लेकिन इसका मसला ये था कि एक तो ये free hosting में रन नहीं हो रहा और दूसरा ये कि ये बहुत कम शेयरिंग करता है। अब जो मैं आपको प्लगइन दूंगा ये भी सेम जेट पैक ही है, लेकिन ये अनलिमिटेड शेयरिंग करेगा और मे बी ये आपकी free hosting में रन भी हो जाए। लेकिन मैंने पहले ही आपको बता दिया कि अगर आपका रन नहीं हो रहा या आपके या कोई और भी मसला है तो आप मुझे सिंपल कमेंट कर दो। अच्छा, यहाँ पे आपने अपलोड प्लगइन पर क्लिक करना है और जो भी प्लगइन मैं आपको दूंगा उस प्लगइन को आपने यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। ओके, सो प्लगइन मैंने ऐड कर दिया। अब यहाँ पर इसको इंस्टॉल करते हैं। आपने भी सेम इसी तरीके से इंस्टॉल करना है, लेकिन वीडियो को आपने स्किप नहीं करना। अगर आप ये सोच रहे हो कि यार इस वीडियो में जिस तरीके से आपने सेटिंग बताया था सेम वही होगा, तो भाई ये सेम नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंट है, बाद में आपको मसला आ सकता है, इसीलिए वीडियो को कंप्लीट देखो। अच्छा जी, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इंस्टॉल हो रहा है। तब तक मैं आपको बता देता हूं कि ये प्लगइन आपने कहां से डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक article का लिंक मिलेगा, उस लिंक पर आपने क्लिक करना है एंड आगे मैंने आपको कंप्लीट समझाया है कि इस प्लगइन को आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो। तो यहां पर आप देख सकते हो ये इंस्टॉल हो गया है। अब हम इसको यहां पर करेंगे एक्टिवेट। तो प्लगइन को एक्टिवेट करते हैं एंड बाकी भाई इसको आप इजीली ले सकते हो। मैंने आपको कंप्लीट समझाया है कि कैसे आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। डायरेक्ट लिंक मैं आपको प्रोवाइड नहीं कर सकता क्योंकि भाई मसला बनेगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं ये भी वही प्लगइन है। यहां पर आपने क्या करना है कि पहले जो अकाउंट आपने क्रिएट किया था उस अकाउंट को आपने यूज नहीं करना है। यहां पर आप जैसे ही क्लिक करोगे सेटअप जेट पैक पर, तो यहां पे क्लिक करने के बाद अब आगे आपने न्यू अकाउंट क्रिएट करना है। न्यू अकाउंट क्रिएट करना बहुत ही ईजी है। आपको अपना ईमेल यूज़ करना है, कोई भी डिफरेंट ईमेल यूज़ कर लो और आपने अपना नेम, ये फर्स्ट नेम लास्ट नेम होता है, आपका पासवर्ड होता है, तो उस पर टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, वो बहुत ही ईजी है। आप इस तरह से सेटअप कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ पर ऑलरेडी अकाउंट है, मैं इस अकाउंट को यूज़ करूँगा, लेकिन आपने जो आपके पास पहले अकाउंट है उस अकाउंट को आपने यूज़ नहीं करना, जैसे यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ। अब इसको मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर तो मुझे मसला आ सकता है, ठीक है। आपने न्यू अकाउंट क्रिएट करना है ताकि आपके पास कोई मसला ना आए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जेट पैक जो है वो सक्सेसफुली यहाँ पे एक्टिवेट हो गया है। अब मैं यहाँ पे बैक आता हूँ अपने डैशबोर्ड पर और आगे जो है यहाँ पर हम इसका जो सेटिंग है बाकी सेटिंग इसके अंदर मतलब अपने सोशल अकाउंट्स ऐड करेंगे। तो उसके लिए भाई पहले इस पेज को रिफ्रेश करते हैं। आपको बैक आना है अपने डैशबोर्ड पर, ठीक है। और डैशबोर्ड पर आने के बाद यहाँ पे जो आपका जेट पैक है, ये देखिए एक सेक्शन यहाँ पे बन गया। तो आपने जो है भाई क्लिक करना है डैशबोर्ड पर, ठीक है। जेट बोर्ड पर जैसे ही आप यहाँ पे जेट पैक पर क्लिक करोगे तो आपने डैशबोर्ड पर क्लिक करना है। ओके, सो डैशबोर्ड पर आने के बाद अब यहाँ पर आपने क्लिक करना है सेटिंग पर। जैसे ही आप सेटिंग पर क्लिक कर दोगे तो भाई यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा शेयरिंग का, ठीक है। आपने इस शेयरिंग पर क्लिक करना है एंड अगेन यहाँ पे आपको लाइक्स का एक बटन, जो लाइक्स बटन्स है वो भी आपको मिलेंगे, तो इसको भी आपने यहाँ पर अलाउ करना है, ज़रूर आपने इसको अलाउ करना है, ठीक है। ये अलाउ करने के बाद connect your social media accounts, तो इस पर आपने क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहां पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने ये पेज ओपन होगा। अब यहां पर आपने क्या करना है कि अपने जो सोशल अकाउंट्स है उनको आपने यहां पर सिर्फ एक दफा कनेक्ट कर देना है। अब वो करने के लिए भाई ये देखिए फेसबुक है, ट्विटर है, लिंक्डइन है। यहाँ पे मैं क्या करूंगा, ट्विटर को कनेक्ट करूंगा। तो ट्विटर कनेक्ट करने के लिए भाई आपको कनेक्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कनेक्ट पे क्लिक करोगे आपने इसको अलाउ कर देना है। और आगे आपके पास अगर ज़्यादा ट्विटर अकाउंट्स यहाँ पे ओपन है एक पीसी में तो आपको आपके सामने जो है यहाँ पर इस तरीके से आ जाएंगे। आपने उस वाले को सेलेक्ट करना है जिसको आप कनेक्ट करना चाहते हो। मैं इसको करना चाहता हूँ तो भाई देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्टिंग हो रही है। और अगर यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, ये जो आपको एरो नज़र आ रहा है, तो भाई नीचे आप देख सकते हैं मेरा एक अकाउंट यहाँ पे कनेक्ट है। और अब अगर आप दो तीन अकाउंट्स और कनेक्ट करना चाहते हो तो आप कनेक्ट वन मोर अकाउंट पर क्लिक करो, तो आप जो है यहाँ पे और ज़्यादा ट्विटर अकाउंट कनेक्ट कर सकते हो। तो मेरी भाई आप लोगों के जो कमेंट्स आ रहे थे कि भाई आप बता दो जो ऑटो शेयरिंग अनलिमिटेड शेयरिंग करे ऐसी प्लगइन, तो वो यही है। लेकिन ये क्या करेगा कि ये अनलिमिटेड शेयरिंग करेगा। यहाँ पर मैंने पोस्ट भी किया था। अब भाई यहाँ पर भी अगर आपको कोई मसला आ रहा है तो आप मुझे कमेंट करें। एंड एक और बात, इस वीडियो पर मैं 400 लाइक्स का टारगेट रख रहा हूँ एंड 200 सब्सक्राइबर का। अगर आप लोगों ने इस टारगेट को कंप्लीट कर दिया तो भाई मैं आपके साथ विद प्रूफ एक ब्लॉगिंग टॉपिक शेयर कर दूंगा जिस पर मैं वन मंथ से काम कर रहा हूं एंड मेरी अर्निंग स्टार्ट है। मैं आपको एडसेंस की अर्निंग जो है वो दिखा दूंगा। तो आपको सिंपल क्या करना है कि वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। जैसे ही टारगेट कंप्लीट हो जाएगा तो भाई मैं वीडियो कंप्लीट अपलोड कर दूंगा। एंड इसके बाद जो वीडियो है वो आप ही लोगों के कहने पर मैं बना रहा हूँ एडस्टीरा एड सेटअप पर। मैंने पहले भी काफ़ी वीडियोज़ बनाई है, लेकिन auto blogging के लिए कैसे सेटअप करेंगे, काफ़ी सारे ईमेल्स आए हैं, मैसेजेस आए हैं, तो मैं आपको दिखा दूंगा कि भाई कौन से एड्स यूज़ करने हैं और आपको अर्निंग प्रूफ और पेमेंट प्रूफ भी दिखा दूंगा। तो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड हाँ, मैं अगेन कह रहा हूँ, कोई भी आपको प्रॉब्लम हो तो आप मुझे बता सकते हैं। इस प्लगइन का यूज़ बिल्कुल ईजी होके करना। आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम है मुझे बताना, इनको आपने ईमेल नहीं करना। अगर इनको आपने ईमेल कर दी तो भाई इस तरीके से ये बंद कर देंगे, ऑटो जो अनलिमिटेड शेयरिंग है वो बंद कर देंगे, क्योंकि इनका जो लेटेस्ट वर्जन है उसमें आप देख सकते हैं कि आप नहीं कर सकते, बट इस वाले प्लगइन में आप कर सकते हो। ये भी उन्हीं का है और वही जेट पैक है।
और हाँ, एक और बात भी कि ये आपको इंटरनेट पे नहीं मिलेगा, किसी भी वेबसाइट पर आप इसको सर्च कर ले आपको नहीं मिलेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके देख ले कैसे इसको आपने डाउनलोड करना है, वो सारा तरीका मैंने बताया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।